नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे homeopathy के एक बहुत ही अच्छे hair oil के बारे में जो आपके बालों के संबंधित हर परेशानी को ठीक करने में आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद होगा। अगर आपके बाल झड़ते हैं, बालों में आपको स्ट्रेंथ नहीं लगती है, चाहे वो हार्मोनल फ्लैक्चुएशन की वजह से हुआ हो या नॉर्मल किसी कारण के वजह से हुआ हो, या फिर आपके बाल बहुत ज़्यादा ग्रे या सफ़ेद हो रहे हैं, आपको लग रहा है आपके बालों में डेंसिटी नहीं है, तो ये hair oil आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बाल यानी कि हेयर हम सभी के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है और बहुत ही एक, एक आपके पर्सनालिटी का एक बहुत ही मेजर रोल प्ले करते हैं हमारे बाल। समय के साथ साथ तो नॉर्मली भी लोगों के बाल झड़ने लग जाते हैं, लेकिन अभी जो बहुत सारे लोगों में ये परेशानी देखने को मिलने लगी है कि बहुत यंग एज में ही उनके बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगे हैं, उनके रूट्स बहुत कमज़ोर हैं, उनमें बहुत जल्दी सफ़ेद होने लग जा रहे हैं। जैसे बहुत अर्ली एज में 20 साल में, 22 साल में ही उनके बाल सफ़ेद होने लग जा रहे हैं, बाल की डेंसिटी बहुत ज़्यादा कम हो गई है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों इनके कारणों के बारे में, उसके बाद मैं बताऊँगा आपको homeopathy की एक बहुत ही अच्छे hair oil के बारे में जो आपकी इन परेशानी को ठीक करेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इनके कारणों के बारे में कि आखिर किन कारणों से हमारे बाल बहुत तेज़ी से झड़ने, सफ़ेद या उनकी डेंसिटी कम होने लगती है। सबसे पहले है दोस्तों हमारे शरीर में न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होना। अगर हमारे शरीर में पौष्टिक तत्वों की कमी हो रही, स्पेशली जो बी कॉम्प्लेक्स है, उसमें स्पेशली जो बायोटिन बोलते हैं, हमारे बालों के फॉलिकल्स के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए, उसकी डेंसिटी को इम्प्रूव करने के लिए, तो अगर आपका शरीर विटामिन डेफिशिएंट है तो आपके बाल बहुत कम एज में भी गिरना शुरू हो सकते हैं। यूजुअली लोग कहते हैं कि ये परेशानी तो हमें ओल्ड एज में जाके देखने को मिलती है, इतनी अर्ली एज में क्यों देखने को मिल रही है? तो इसके पीछे ये एक जो न्यूट्रिशनल पार्ट है एक बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपका जेनेटिकल फैक्टर है कि अगर आपके फैमिली में ऐसी हिस्ट्री है कि आपके पेरेंट्स में आपकी मदर या आपके फादर या आपके अन्य और जो मैटरनल या पैटर्नल साइड के ब्लड रिलेटिव हैं, चाहे वो आपके मदर साइड के हों या आपके फादर के साइड के जो ब्लड रिलेटिव हैं, उनमें अगर ऐसी टेंडेंसी है तो आप में भी ये देखने को मिल सकती है। कहीं ना कहीं ये जीन अगर आपके अंदर आया होगा तो आप में ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। एक और कंसर्न जो मैंने बहुत सारे अपने पेशेंट्स में देखा है, वो बोलते हैं कि मेरे ब्रदर या सिस्टर को नहीं है, मुझे ऐसा क्यों हुआ। इसके पीछे का जो कारण होता है अगेन वो जीन जो है, हो सकता है जब जीन ट्रांसफ़र हो रहा हो तो आप में ये डोमिनेंट जीन आया हो, हो सकता है आपके ब्रदर या सिस्टर में ये जीन नहीं गया हो, जिसलिए जिससे उनमें ये hair fall टेंडेंसी ना आके आप में ये hair fall टेंडेंसी आई हो।
थर्ड जो कॉज है दोस्तों वो है पॉल्यूशन। अगर आप एक्सट्रीम पॉल्यूशन में, एक्सट्रीमली पॉल्यूशन वाले एरियाज़ में एक्सपोज होते हैं, बहुत दिन में आपको धूल मिट्टी में जाना होता है, बहुत ज़्यादा धूप पड़ती है आपके बालों में, तो ये भी आपके बालों को डैमेज करने में एक बहुत ही मेजर रोल प्ले करते हैं। इसके अलावा अगर आप बहुत ज़्यादा कॉस्मेटिक या केमिकल एक्सपोजर करते हैं, आपने बालों में कलर्स लगवाए हैं या आपने बहुत ज़्यादा केमिकल ट्रीटमेंट दिया है, तो उससे भी आपके बालों के कमज़ोर होने, उसके रूट के कमज़ोर होना बहुत ही एक मेजर रोल प्ले करता है। Greying ऑफ हेयर का भी एक बहुत ही बड़ा, यानी कि सफ़ेद जो बाल बहुत यंग एज में होने लगते हैं, इन चीज़ को ले ले भी बहुत कंसर्न होते हैं। इसके पीछे भी दोस्तों न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी और जो जेनेटिकल जो सिचुएशन है, ये दोनों बहुत मेजर रोल प्ले करती है। इनके वजह से भी आपके बाल आ, समय से पहले सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। तीस साल के बाद अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो इनको हम कंसीडर नहीं करते कि प्री मेच्योर greying है, पर तीस से पहले अगर है तो आप इसको प्री मेच्योर greying के कैटेगरी में रख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बहुत बार हार्मोनल फ्लैक्चुएशन के वजह से या क्रॉनिक इलनेस के वजह से, यानी कि अगर आप बहुत लंबे समय से बीमार रह रहे हैं तो भी आपके बाल झड़ने की पॉसिबिलिटी हो सकती है। या इसके अलावा अगर आप में कोई हार्मोनल फ्लैक्चुएशन है, जैसे कि थायराइड का फ्लैक्चुएशन है, या फिर आप पीसीओडी फीमेल हैं, या यूट्रस संबंधित किसी भी आ, बीमारी से ग्रसित हैं, आप में हार्मोन्स बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं, तो उसके फलस्वरूप भी आपके बालों के झड़ने की पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो ये कुछ बेसिक कॉजेज़ हैं दोस्तों जिनके वजह से आपके बालों के झड़ने की पॉसिबिलिटी हो सकती है। बात करते हैं हम इनके ट्रीटमेंट प्लान पे। तो सबसे पहले जो मैंने कॉजेज़ बताए हैं आप उन पे अपना लुकआउट करें। पहले आप कोशिश करें कि अपने न्यूट्रिशनल पार्ट को अच्छा रखें, पानी अच्छे पिएं। कभी-कभी ओवर डिहाइड्रेशन की वजह से भी आपका स्कैल्प बहुत ड्राई हो जाता है और रूट आपकी वहाँ से टूटनी शुरू हो जाती है। इसके साथ साथ जब भी अगर आप बाहर पोल्यूशन में एक्सपोज कर रहे हैं, धूप में निकल रहे हैं, तो अपने फेस से लेकर बाल तक को अच्छे से कवर करके रखें, जिससे आपके बालों पे धूल, मिट्टी और सन रेजेस का डायरेक्ट एक्सपोजर ना है। इसके अलावा हार्मोनल अगर इश्यूज़ हैं तो आप हार्मोन वाले पे तो डेफिनेटली आप उसके कॉजेज़ पे काम करें, तभी आपके बालों के झड़ने की जो टेंडेंसी है वो कम होगी। अदरवाइज़ अगर हार्मोनल फ्लैक्चुएशन बना रहेगा तो आपके बालों की जो आ, ये डी अरेंजमेंट है वो भी रिकवर नहीं करने पाएंगे। तो पहले तो उन कॉजेज़ पे काम करें। अब बात करते हैं hair oil के बारे में। दोस्तों एक बहुत ही अच्छा hair oil जो मैं अपने मैक्सिमम क्लिनिक पेशेंट हूँ, ऑफलाइन ऑनलाइन पेशेंट सभी को रिकमेंड करती हूँ, ये है बी एन टी का hair growth oil, जिसे बोरिक एंड टफेल का hair growth oil है। ये एक स्पेसिफिक ऑयल ऐसा कॉम्बिनेशन बनाया गया है जो आपके बालों के झड़ने से लेकर आपके बालों के सफ़ेद होने, डेंसिटी को इम्प्रूव करने, बालों की रूट को अच्छा करने, इन सब पे बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों इस, इसके साथ साथ ये आपके बालों में जो है ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है, आपके फॉलिकल्स को मजबूत करता है, जो आपकी रूट है उसको मजबूत करता है, फॉलिकल्स में hair growth की टेंडेंसी को बढ़ाता है। आप में अगर हेयर greying यानी कि बाल सफ़ेद होने की टेंडेंसी अगर बढ़ रही है तो वो उसको कम करने में भी हेल्प करता है। तो ये एक हेयर ओवरऑल एक टॉनिक जैसा काम करता है आपके बालों के लिए।
बात करती हूँ कि मैं इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स पड़े हुए हैं। दोस्तों इसके अंदर arnica, jaborandi hair oil, sabal serrulata and olive oil पड़ा। आप जानते हैं कि ऑलिव भी बहुत अच्छा, बहुत हेल्पफुल होता है हमारे हमारे बालों की संबंधित परेशानी के लिए। तो ये सारी चीज़ें आपके बालों से जितने भी रिलेटेड इशू हैं उन सबको हेल्प करता है सेटल करने में। अब प्रयोग करने की विधि जान लेते हैं कि आपको कैसे इसको यूज़ करना है। आपको इसकी 10 बूंद, अगर आप जैसे छोटे या आ, मेल हैं तो आप 10 से 12 बूंद या 15 बूंद प्रयोग कर सकते हैं। महिलाएं अपने बालों की डेंसिटी के अनुसार आप 20 से 25 बूंद, 30 बूंद भी ले सकते हैं और उसको आप लें और आप को अगर थोड़ा सा गुनगुना कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं। गुनगुना आपको डायरेक्ट आपको गैस पर रख के नहीं करना है, आप पानी लें, गर्म पानी लें, उसमें थोड़ी देर आप कटोरी में तेल को निकाल के ऐसे रख दें और हल्का सा उसको वार्म हो जाने दें। और वार्म होने के बाद आप अपने रूट पर अच्छे से लगा के हल्के हाथ से मसाज करें और उसको रात भर छोड़ दें और सुबह आप उसको वॉश कर लें। आप नियमित रूप से अगर इसका अगर रोज़ लगा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर रोज़ लगाने की संभावनाएं नहीं है तो आप कम से कम दिन में सॉरी हफ्ते में 2 से 3 बार इसका नियमित प्रयोग करें। या आपके बालों से संबंधित हर परेशानी को ठीक करने में बहुत ज़्यादा लाभप्रद होगा ये। और कुछ दिन में ही आपको दिखेगा कि आपके बाल में न्यू बालों में न्यू ग्रोथ दिख रही है, आप में बेबी हेयर्स आने शुरू हो गए और आपके बालों की डेंसिटी काफ़ी इंप्रूव कर गई है। तो दोस्तों अब इसकी प्राइसिंग के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों इसकी 200 ml की बॉटल जो है आपको 160 रुपीज़ में मिल जाती है, या अगर ऑनलाइन कहीं पे भी आपको मिल रही है तो शायद आपको थोड़ी और सस्ती मिल सकती है। अदरवाइज़ जो उसका एमआरपी कॉस्ट है वो 160 रुपीज़ है। आप किसी भी होम्योपैथिक शॉप से इसको जाके परचेज़ कर सकते हैं, आप चेक करें, हो सकता है ऑनलाइन भी आपको बहुत सारी वेबसाइट्स पे मिल जाए। जहां भी अवेलेबल हो आप इसको परचेज़ करें। अपने बालों के संबंधित हर परेशानी के लिए आप इसको मेल एंड फीमेल सभी लोग यानी कि पुरुष और महिलाएं दोनों ही इसका प्रयोग कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। तो दोस्तों आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.